Last time colour codes of colour codes for resistors हमने ट्रिक देखी थी उसकी कि कैसे हम टेबल याद करें और वो रजिस्टर्स पे कलर ही क्यों होते हैं, हमने ये सब जाना था। और इससे नेक्स्ट लेक्चर में हम validity and failures of Ohm's law जानेंगे, कब हम ओम्स लॉ लगा सकते हैं और कब नहीं। तो मैं वैसे बता चुका हूँ इसको, लेकिन फिर आपको एक ग्राफ के साथ मैं रिवाइज करा दूंगा कि कब हम ओम्स लॉ लगाते हैं और कब ये फेल हो जाता है। और आज हम temperature dependence of resistivity and resistance के बारे में जानेंगे कि टेम्परेचर पर रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी कैसे डिपेंड करता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। जब कलर कोड फॉर रजिस्टर से पहले हमने ड्रिफ्ट वेलोसिटी का लेक्चर देखा था, उसमें हमने ये एक्सप्रेशन हम ड्राइव किए थे, हमने ये एक्सप्रेशन ड्राइव किया था जिससे हमने इसको सिग्मा सिग्मा मान लिया था और जो microscopic forms of Ohm's law आ गई थी J is equal to sigma E, जिसमें sigma is equal to N E square by M into tau. अब क्या किया हमने, टेम्परेचर बढ़ाया। जब हमने टेम्परेचर बढ़ाया तो इलेक्ट्रॉन्स की स्पीड बढ़ जाएगी, इलेक्ट्रॉन्स की स्पीड मूव करने की स्पीड बढ़ जाएगी, तो जो एवरेज टाइम होगा बिटवीन सक्सेसिव कोलिजन वो घट जाएगा, यानी कि ये टाव टाव घट जाएगा। जब टाव घट जाएगा इसका मतलब क्या है, सिग्मा घट जाएगी। से और हम जानते हैं कि sigma is equal to one upon rho होता है, तो अगर सिग्मा घट रही है तो रो बढ़ेगी, इसका मतलब क्या है, रेजिस्टिविटी बढ़ेगी। तो रेजिस्टिविटी हमारी बढ़ती है टेम्परेचर बढ़ाने पे, और हम इसको रेजिस्टिविटी को हम किसी भी कंडक्टर की फॉर स्मॉल टेम्परेचर वेरिएशन, और जिसमें जब टेम्परेचर वेरिएशन जब छोटा हो तो हम उसका एक्सप्रेशन कुछ इस तरह लिख सकते हैं, rho two is equal to rho one multiply में one plus alpha delta T, delta T यानी कि final temperature minus initial temperature, T two minus T one. इसमें रो जो टी टू है वो टी टू टेम्परेचर पे रो टू रेजिस्टिविटी है और टी वन टेम्परेचर पे रो वन है। तो हमें टी वन की रो वन पता है और हमें टी टू टेम्परेचर पर रेजिस्टिविटी निकालनी हो तो हम ये फार्मूला यूज करेंगे। इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं, rho two is equal to rho one one plus alpha delta T. तो जिसमें रो वन जो है वो रेजिस्टिविटी है टेम्परेचर टी वन पे, और टी टू टेम्परेचर पे अगर हमें रेजिस्टिविटी निकालनी है तो rho two is equal to rho one one plus alpha delta T, temperature difference हम निकाल लेंगे।
तो इसमें मैंने बता दिया कि रो टू और रो वन क्या है, टी टी टू और टी वन क्या है। और जो अल्फ़ा है, जो अल्फ़ा है वो क्या है, temperature coefficient of resistivity, temperature coefficient of resistivity. और इसमें यूनिट का कोई चक्कर पड़ेगा ही नहीं, क्योंकि T two minus T one चाहे आप डिग्री सेल्सियस में लो चाहे केल्विन में लो, डिफरेंस तो सेम आना ही है। तो उसका हमें कोई अभी टेंशन नहीं लेनी है कि यूनिट टेम्परेचर क्या हो गया, चाहे आप डिग्री सेल्सियस में ले लो चाहे आप केल्विन में ले लो, क्योंकि डिफरेंस सेम आना ही है। अब हम देखते हैं कि रेजिस्टेंस कैसे चेंज होगा टेम्परेचर बढ़ाने पे। हम जानते हैं कि R is equal to rho L upon A. हालांकि हमने एलेवेंथ क्लास में जाना था कि लेंथ और एरिया भी चेंज होते हैं टेम्परेचर बढ़ाने पे, लेकिन जो लेंथ और एरिया बहुत ही स्मॉल होंगे जब टेम्परेचर हम बढ़ाएंगे, तो हम एल अपॉन ए को कांस्टेंट मान सकते हैं। एल अपॉन ए को हम कांस्टेंट ट्रीट कर सकते हैं। जब हम एल अपॉन ए को कांस्टेंट ट्रीट करेंगे तो R is proportional to rho, जैसे रो करेगा वैसे आर चेंज होगा। तो R two is equal to R one one plus alpha T two minus T one. इसको आप याद कर लें, प्रीवियस एक्सप्रेशन को भी आप याद कर लें, ये सिमिलर है। इलेवेंथ क्लास जब हमने हमने लेंथ निकाली थी टेम्परेचर बढ़ाने पे, जो लेंथ में चेंज आएगा वही सिमिलर फॉर्मूला है रेजिस्टेंस का। तो हम इसको R two equal to R one one plus alpha delta T भी लिख सकते हैं। और R two R one similar होगा कि टी टी वन पे हमें टेम्परेचर पता है, आर टी वन पे हमें रेजिस्टेंस पता है वो आर वन है, और टी टू पे हमें निकालना हो तो वो are to है। तो ये रिलेशन यूज़ करके हम टी टू पे रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं, यानी कि टी टू टेम्परेचर। तो इसमें भी कोई यूनिट की दिक्कत नहीं क्योंकि T two minus T one same ही आना है, चाहे वो केल्विन में हो चाहे डिग्री सेल्सियस में हो। और अल्फा वही टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस या फिर रेजिस्टिविटी। और अब हमने इससे देख लिया कि जैसे ही टेम्परेचर हम बढ़ाते जाएंगे तो हमारा रेजिस्टेंस बढ़ता जाएगा या रेजिस्टिविटी बढ़ती जाएगी। तो टेम्परेचर हमारा कम है, रेजिस्टिविटी यहाँ पे, तो ऐसे ही धीरे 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 रेजिस्टिविटी हमारी बढ़ती जाएगी। ये हमारा ग्राफ होगा। आप इस एक बार इस ग्राफ को देख लें और इसे आप इंट्यूटिवली भी बना सकते हैं कि भाई टेम्परेचर बढ़ रहा है, रेजिस्टिविटी बढ़ रही है, तो यहाँ पे फिर ऐसे ऐसे हम बना सकते हैं। अब हमने ये जान लिया रजिस्टर रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी कैसे चेंज होते हैं। अब एक डिवाइस के बारे में जानेंगे जो कि जिसे हम Thermistor बोलेंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि सेमीकंडक्टर की रेजिस्टिविटी निगेटिव होती है, नहीं जानते हैं तो जान लीजिए कि सेमीकंडक्टर का जो टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है रेजिस्टिविटी का, temperature coefficient of resistivity negative होती है। Temperature coefficient of resistivity negative होती है, ना कि रेजिस्टिविटी निगेटिव नहीं होती। Temperature coefficient of resistivity negative होती है सेमीकंडक्टर के लिए। इसका मतलब क्या है कि अगर हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो रेजिस्टिविटी घटेगी सेमीकंडक्टर के केस में। तो यही कॉन्सेप्ट हम यूज करके यही कॉन्सेप्ट हम यूज करके, क्योंकि जो मैग्नीट्यूड होता है रेजिस्टिविटी का, coefficient of resistivity for semiconductor, वो बहुत ही ज़्यादा होता है मैग्नीट्यूड, लेकिन जो वो माइनस साइन है इसकी वजह से वो बहुत घट जाता है। यानी कि जब हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो हमारा रेजिस्टिविटी घटेगी इस केस में। तो यही फैक्ट यूज करके हम एक डिवाइस बनाते हैं जिसको डिवाइस बनाते हैं जो कि टेम्परेचर डिटेक्ट करता है, और उसको उसका नाम हमने Thermistor दे दिया। तो ऐसी डिवाइसेस को हम Thermistor बोलते हैं। और Thermistor दिखने में ऐसा दिखता है। ये तीन Thermistor हैं, एक दो तीन। पहला Thermistor ये, दूसरा ये, तीसरा ये। तो जब हम इस Thermistor को टेम्परेचर सेंस करने के लिए रखेंगे तो ये Thermistor किसी बैटरी से कनेक्ट होगा, तब हम इसको रखेंगे। तो मान लो ये बैटरी से कनेक्टेड है, तो जैसे ही हम इसको Thermistor को हम रखा जहाँ टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो टेम्परेचर बढ़ रहा है इसका मतलब क्या है, रेजिस्टिविटी इसकी घट जाएगी। जब रेजिस्टिविटी घट जाएगी यानी कि रेजिस्टेंस घट जाएगा, और रेजिस्टेंस घट जाएगा, रेजिस्टेंस घटने का क्या मतलब है कि टेम्प आई बढ़ जाएगा। इससे हम मेजर कर सकते हैं कि टेम्प टेम्परेचर में कितना चेंज हुआ। आई को मेजर करके हम जान सकते हैं कि कितना चेंज हुआ। और इसका सेमीकंडक्टर के केस में ग्राफ क्या होता है कि जब टेम्परेचर कम होगा तो उसकी रेजिस्टिविटी ज़्यादा होगी, और टेम्परेचर घटता जाएगा तो उसकी रेजिस्टिविटी, टेम्परेचर बढ़ता जाएगा तो उसकी रेजिस्टिविटी घटती जाएगी। अब एक नेक्स्ट डिवाइस है, जिस नेक्स्ट जो कुछ कंडक्टर्स होते हैं उनको हम Superconductors बोलते हैं। जो कंडक्टर्स होते हैं उनको सुपर कंडक्टर बोलते हैं। उसकी एक पार्टिकुलर कंडीशन होती है कि एक पार्टिकुलर टेम्परेचर के बाद कोई किसी कंडक्टर की जो रेजिस्टिविटी होती है वो जीरो हो जाती है। तो ऐसे कंडक्टर जिनकी किसी पार्टिकुलर टेम्परेचर से पहले रेजिस्टिविटी जीरो हो जाए उसे हम सुपर कंडक्टर बोलते हैं। जैसे मान लो कि ये नॉर्मल हमारा मेटल है, उसका ग्राफ यहाँ तक है, फिर एक पार्टिकुलर टेम्परेचर आया, क्रिटिकल टेम्परेचर, जिसको हमने बोल दिया टी not. T not के बाद हमारी रेजिस्टिविटी जीरो होगी। तो ऐसे कंडक्टर्स को हम सुपर कंडक्टर बोलते हैं। अब बहुत ज़्यादा ज्ञान ले लिया, तो अब हम एक क्वेश्चन क्वेश्चन सॉल्व करेंगे कि कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस फाइंड करने का। तो मान लो कि हमें क्वेश्चन में दे रखा है कि टी वन पे आर वन है, टी जो टी वन डिग्री सेल्सियस है उस पर आर वन टेम्परेचर है, टी टू पे are to temperature है। टी वन पे टी वन डिग्री सेल्सियस है, उस पर आर वन है और टी टू पे are to है। तो हम ये रिलेशन यूज करेंगे, R one is equal to R naught one plus alpha delta T one और R two is equal to R naught one plus alpha delta T two. तो हम जब हम इसका रेशियो निकालेंगे तो R two upon R one ये कुछ इस तरह आ जाएगा, जिससे R naught R naught cancel हो जाएगा। जब R naught R naught cancel हो जाएगा तो हम जब हम इस डिनोमिनेटर को ऊपर न्यूमिनेटर में ले जाएंगे तो इस पर पावर माइनस वन आ जाएगी। इस पर जब पावर माइनस वन आ जाएगी तो हमने याद करो कि बाइनोमियल एक्सपेंशन में हमने जाना था कि one plus x power n, जबकि एक्स बहुत छोटा हो, one plus x power n जब एक्स बहुत छोटा हो तो उसको हम वन प्लस एन एक्स लिख देते हैं, वन प्लस एन एक्स लिख देते हैं। जब हम ये ओपन करेंगे तो वन माइनस अल्फ़ा टी हो जाएगा, यहाँ पे एन कितना है minus one alpha T one. जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये चार तीन एक्स चार आएंगे जो कि हम अरेंज करेंगे तो one plus alpha delta T minus delta one minus के alpha square delta T one delta T two. तो जो अल्फा स्क्वायर है बहुत छोटा तो हम इसको निगलेक्ट कर सकते हैं, जीरो मान सकते हैं। तो जो हमारा एक्सप्रेशन टर्म अरेंज करने के बाद हमारा अल्फा आ जाएगा R two minus R one upon के R one delta T two minus delta T one. हम इसको दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं कि मान लो हमने रेशियो निकाला, अब इससे हम डायरेक्ट डेल्टा टी वन हमने निकाल लिया, डेल्टा टी वन और डेल्टा टी को टर्म्स में लिख लिया। इस फिर हमने इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके दोनों तरफ मल्टीप्लाई किया और फिर हमने इस यहाँ से टर्म्स को अरेंज करके हमने अल्फा निकाल लिया। अल्फा की वैल्यू ये आई। इस एक्सप्रेशन में, इस वाले एक्सप्रेशन में और इस एक्सप्रेशन में एक खास खास बात है कि जो ये एक्सप्रेशन है जो हमने अप्रोक्सीमेशन से निकाला है, जो बाइनोमियल एक्सप्रेशन से एक्सप्रेशन निकाला है, उसमें हमें रेफरेंस टेम्परेचर की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। यानी कि जिस टेम्परेचर पे are not है, जिस टेम्परेचर पे रेजिस्टेंस की वैल्यू are not है, हमें उस टेम्परेचर की ज़रूरत नहीं पड़ रही है, हम अल्फ़ा ऐसे ही निकाल पा रहे हैं। लेकिन इस केस में हमें उसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो ये जो हमने बाइनोमियल से निकाला उसमें क्यों नहीं पड़ रही ज़रूरत, तो डेल्टा टी टू मान लो कि टी टू माइनस किसी टी not पे are not है तो T two minus T naught माइनस के टी वन माइनस के टी not. तो ये टी not से टी not cancel हो जाएगा और T two minus T one सिर्फ बचेगा। तो इसमें ये खास बात है, अगर हम बाइनोमियल एक्सपेंशन करेंगे तो हमें रेफरेंस टेम्परेचर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आज हमने बहुत कुछ कर लिया इस लेक्चर में। आज हम इस लेक्चर को यहीं ख़त्म करते हैं और मिलते हैं हम अगले लेक्चर में।